Hi good morning everyone, I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे और लाइफ में काफ़ी अच्छा कर भी रहे होंगे। जैसे आप लोगों ने देख ही लिया है कि आज हम किस बारे में बातें करने वाले हैं। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम उन चार silent killer बीमारी की बातें करेंगे जो इंसान की जान तुरंत ले लेती है और इन बीमारियों का हमें काफ़ी टाइम के बाद पता चलता है कि हाँ, हम इस बीमारी से ग्रसित थे, इस वजह से ये मतलब डेथ हुई है। तो चलिए सबसे पहले हम बीमारी की बात करते हैं, लीवर। लीवर की बीमारी, लीवर की बीमारी Liver Cirrhosis. और लीवर के रिलेटेड हमने एक वीडियो बनाई हुई है, आप आ, हमारी वीडियो चेक करेंगे तो लीवर के रिलेटेड एक वीडियो बनाई हुई है सेपरेट, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उससे आपको नॉलेज थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगी सेपरेट की अगर हम बात करते हैं तो। चलिए अभी हम इसकी बात कर लेते हैं Liver Cirrhosis. अब Liver Cirrhosis में होता क्या है, Liver Cirrhosis में फैटी लीवर आपका कन्वर्ट हो जाता है और इसमें फैटी लीवर कन्वर्ट हो जाता है, आपका डैमेज हो जाता है, ठीक है, उसकी वजह से डेथ हो जाती है। अभी पता कैसे चलता है, ये बहुत टाइम के बाद पता चलता है, मतलब उस स्टेज पे जाकर के पता चलता है जब इंसान के बचने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। चलिए लीवर के बारे में हम आपको एक चीज़ और बता देते हैं। अ, लीवर हमारी बॉडी का एक ऐसा ऑर्गन है जो खुद को ठीक कर सकता है। सेकंड चीज़, खुद को ठीक कर सकता है कब करेगा, जब आप मतलब जो चीज़ें लीवर को अफेक्टेड करती हैं, for example junk food, alcohol और हाँ junk junk food, junk food में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं और अल्कोहल अगर आप कंज्यूम करना बंद कर देंगे तो लीवर आपका खुद को खुद से रिपेयर कर सकता है, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसको अवॉइड कीजिए जो लीवर को खराब ख़राब करती हैं। और हाँ, मैंने आपको बताया कि silent killer, यही एक कारण है कि लीवर को silent killer भी कहा जाता है, क्योंकि ये अचानक से इंसान की डेथ का कारण बन जाता है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं दूसरी बीमारी की, वो कौन सी है। बीमारी मतलब डिजीज़। तो दूसरी बीमारी है हाई bloodpressure. देखिए हाई bloodpressure में होता क्या है, तो हाई bloodpressure मोस्टली जो हमला करता है वो करता है हार्ट पे, किडनी पे और ब्रेन पे, विदाउट एनी सिम्टम्स। इसीलिए इसको कहा जाता है silent killer, क्योंकि अगर आपका बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ता है, आपका हार्ट ब्लॉक हो जाता है, ठीक है, और किडनी डैमेज होने की मतलब किडनी डैमेज हो जाती है, क्योंकि किडनी को भी काम करना होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया सेकंड वाला, हमने आपको बता दिया। अभी हम थर्ड की बात करते हैं, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट भी है। ठीक है, diabetes की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो diabetes में होता क्या है, बहुत सारे केसों में लोगों को पता ही नहीं चलता है कि वो diabetes के पेशेंट है, बिकॉज diabetes के जो सिम्टम्स होते हैं वो काफ़ी टाइम के बाद दिखते हैं। सेकंड, वर्ल्ड में 70 टू 80 परसेंट डायबिटिक के पेशेंट हैं, ठीक है। तो और हाँ, यही एक कारण भी है कि डायबिटिक को भी silent killer कहा जाता है। एक और चीज़, अगर किसी इंसान को diabetes, diabetes हो जाती है तो उसको बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है। अगर उसको मतलब कहीं पे घाव वगैरह हो गया है, कहीं पे उसको एक्सीडेंटल इंजरी हो गई है, तो उसको रिकवरी करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। इसीलिए अगर कोई पेश, किसी पेशेंट को डायग्नोसिस होता है कि उसको डायबिटिक है, तो डायबिट diabetes को प्लीज़ लाइटली मत लें, इसको सीरियस वे में इसका Treatment ले प्रॉपर, जिस भी डॉक्टर के सुपरविज़न में आप ले रहे हैं। तो ये हमारा मतलब पर्सनल ओपिनियन है। प्लीज़ diabetes को आप इग्नोर ना करें, diabetes से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है, ठीक है। और हाँ, एक और आ, हम चौथी disease की हम बात करते हैं जिसको silent killer ही कहा जाता है, और जिस इसका भी पता काफ़ी टाइम के बाद चलता है, अभी काफ़ी टाइम के बाद पता चलता है। और जिसमें अगर इनिशियल स्टेज में आप मतलब इनिशियल स्टेज में अगर आपको इसका पता चल जाता है तो मतलब ठीक है, और या ऊपर जो हमने चीज़ें आपको बताई हैं इनिशियल स्टेज में अगर आपको उन चीज़ों का, उन बीमारियों का पता चल जाता है तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप खुद को बचा सकते हैं। अगर इन द एंड आपको पता चलता है तो चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। चलिए अभी हम बात कर रहे हैं उस लास्ट disease के बारे में जिसको silent killer कहा जाता है, kidneydisease। देखिए किडनी का क्या है, हमारी बॉडी में दो किडनी होती हैं। अब आ, किडनी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ऑर्गन है हमारी बॉडी का, ठीक है। सेकंड, किडनी की जो सिम्टम्स होते हैं कि किडनी आपकी डैमेज है, काफ़ी टाइम के बाद जब 70 से 80 या 90 परसेंट आपकी किडनी डैमेज हो जाती है तब आपको पता चलता है। अगर आप टाइम टू टाइम मतलब किडनी को लेकर के कॉन्शियस रहेंगे तो आप इसको इनिशियल स्टेज में भी पता कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि जो लोग ज़्यादा ही शराब पीते हैं उनकी ही किडनी डैमेज होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। किडनी डैमेज होने के कई सारे कारण हैं और किडनी को लेकर के भी हमने अपनी एक सेपरेट Video डाली हुई है कि वो पांच संकेत, सेपरेट Video डाली हुई है अपने यूट्यूब चैनल पर। आप आ, हमारी प्लेलिस्ट में किडनी वाली Video देख सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए। तो आज हमने बताया आपको चार silent killer disease जो इंसान को तुरंत मार देती हैं।
तो थैंक यू सो मच कि आपने वीडियो को एंड तक देखा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप हमारे चैनल अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं। Thank you so much, have a nice day.